दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का civil tech channel में। आज हम लोग Gupta and Gupta book के Highway Engineering के सुपर फास्ट सीरीज़ का पार्ट नंबर एट पढ़ने जा रहे हैं। यह Highway Engineering का सबसे लास्ट वीडियो है। इसमें हम लोग बत्तीस क्वेश्चन पढ़ेंगे। यह वीडियो उन लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिन्होंने Gupta and Gupta book को अच्छे से पढ़ा है और सिर्फ रिवीजन पर्पज़ से इसे देखना चाहते हैं। ये हमारा WhatsApp Group Number है, आप इस नंबर पर मैसेज करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जहां पर हमारे सभी वीडियो और civil engineering से संबंधित पीडीएफ प्रोवाइड कराए जाते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, आप हमसे वहां से भी जुड़ सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। 176 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है the ratio of the width of the car parking area require at the curve for thirty degree parking relative to the sixty degree parking is approximate. क्या दिया हुआ है, कह रहा है कि रेशियो बताना है। किसका रेशियो बताना है, विड्थ ऑफ द कार, यानी कार की विड्थ का रेशियो बताना है, जो कि पार्किंग में करते हैं हम लोग, थर्टी डिग्री पार्किंग का और सिक्सटी डिग्री पार्किंग का। तो पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि थर्टी डिग्री पार्किंग का width of car parking area क्या होता है। तो थर्टी डिग्री पार्किंग का width of car parking area होता है फोर पॉइंट सिक्स सिक्स। क्या होता है, फोर पॉइंट सिक्स सिक्स होता है। और सिक्सटी डिग्री पार्किंग का जो car width of car parking area होता है वो कितना होता है, वो होता है आपका फाइव पॉइंट फाइव एट। क्या होता है, फाइव पॉइंट फाइव एट। अब इन्हीं का रेशियो पूछा हुआ है तो इनका रेशियो निकालेंगे तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी वाला यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ छिहत्तर का सी वाला आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद one seventy seven number question दिया है। One seventy seven number question में कह रहा है consider the following statement with reference to the pavement. क्या दिया है, पेवमेंट के रेफरेंस में इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है ये आपको बताना है। तो इसमें स्टेटमेंट पहला आपका दिया है flexible pavement are more suitable than rigid pavement is in the region where the subgrade strength is uneven. तो ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल गलत दिया हुआ है। सेकेंड नंबर दिया है, कह रहा है load carrying capacity of the rigid pavement depend more on the, क्या दिया, load carrying capacity of the rigid pavement, यानी रिजिड पेवमेंट के जो लोड कैरिंग कैपेसिटी होता है वो मोर होता है ऑन द, कहाँ पर होता है, तो ऑन द आगे दिया property of the concrete than the strength of the subgrade, property of the concrete than the strength of the subgrade. तो ये वाला स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। थर्ड नंबर आपका दिया, कह रहा है क्या, कह रहा है compare to the flexible pavement, यानी फ्लेक्सिबल पेवमेंट की तुलना में जो रिजिड पेवमेंट होता है आर मोर अफेक्टेड, अधिक प्रभावित होता है, किससे प्रभावित होता है, by the temperature variation, temperature variation से। तो आपका यहाँ पर दूसरा और तीसरा ये दोनों सही दिए हैं, तो दूसरा तीसरा मतलब सी वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद one seventy eight number question दिया है। 178 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है for the relationship यू बराबर दिया है आपका fifty five minus point four four K। क्या दिया है, एक रिलेशन आपका दिया है, इक्वेशन दिया हुआ है। यू बराबर क्या दिया है, पचपन minus point four four into K दिया हुआ है। कह रहा है कि वेयर you क्या है, यू जो है स्पीड है किलोमीटर पर आवर में, और के क्या है, डेंसिटी है, वी वी पी के एम में दिया है। और आपसे पूछ क्या रहा है, कह रहा है maximum what will be the maximum flow in V P H, यानी मैक्सिमम फ्लो आपको बताना है कितना होगा। तो पहले इस क्वेश्चन को समझते हैं। इक्वेशन आपका दिया हुआ है, एक इक्वेशन होता है फ्लो बराबर क्या होता है, फ्लो बराबर होता है डेंसिटी और इंटू क्या होता है, स्पीड होता है। फ्लो बराबर क्या होता है, डेंसिटी इंटू स्पीड होता है। यहाँ फ्लो को क्यू से डिनोट करते हैं तो क्यू बराबर क्या हो जाएगा, के इंटू क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा, के इंटू यू हो जाएगा। अब यहाँ से अगर हम क्यू बराबर निकालें तो के हो जाएगा, यू की वैल्यू यहाँ पे जो दिया है उसकी वैल्यू हम यहाँ पर रख देंगे fifty five minus point four four into K. इसको हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, फिफ्टी फाइव के हो जाएगा। उसके बाद माइनस पॉइंट फोर फोर क्या हो जाएगा, के का स्क्वायर हो जाएगा। अब ये कितना हो गया, ये क्यू बराबर हो गया। अब इसको हम डिफ्रेंशियल करते हैं तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा, D Q upon D K, क्या हो जाएगा, D Q upon D K बराबर हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका फिफ्टी फाइव, उसके बाद माइनस क्या हो जाएगा, ये two into point four four हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टू इंटू फोर फोर, और आगे क्या हो जाएगा आपका के भी, आगे जो है के इंक्लूड रहेगा। तो fifty five minus two into point four four into K यहाँ तक मिल जाएगा। और मैक्सिमम और मिनिमम के लिए D Q upon D K की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो जब मैक्सिमम और मिनिमम के लिए डी क्यू की वैल्यू जीरो कर देंगे तो क्या हो जाएगा, हमको मिलेगा fifty five minus two into point four four K बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यहाँ से के की वैल्यू निकाल लेंगे, के की वैल्यू कितना आ जाएगा आपका सिक्सटी टू पॉइंट फाइव, क्या हो जाएगा sixty two point five V P K M में आपका जो है के की वैल्यू आ जाएगी। अब इसी के की वैल्यू को हम कहाँ रखेंगे, इसी के की वैल्यू को क्यू में, क्यू पे रखेंगे। कितना रखेंगे, क्यू पे रखेंगे और वहाँ से हमें क्या बोलते हैं, फ्लो की वैल्यू निकालेंगे। तो इस के की वैल्यू को अगर हम क्यू पे रखेंगे तो क्यू बराबर फार्मूला हमारा क्या बना था, fifty five K minus point four four K का स्क्वायर। अब यहाँ के की वैल्यू रख देंगे और इसको हल करेंगे तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सही हो जाएगा, ए वाला आंसर हमारा यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो इसको एक बार आप लोग लगा लीजिएगा। अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं, 179 नंबर क्वेश्चन। तो 179 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है ये आपको बताना है। दिया है collision diagram is used to, क्या दिया है, कोलिजन डायग्राम का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, तो कोलिजन डायग्राम का प्रयोग कहाँ करते हैं, पहला आपका सही हो जाएगा स्टडी एक्सीडेंट पैटर्न पर, कहाँ होता है, स्टडी एक्सीडेंट पैटर्न पर करते हैं। और थर्ड वाला आपका सही हो जाएगा डिटरमाइन द रिमीडियल मेजर्स, यानी डिटरमाइन द रिमीडियल मेजर्स, यानी पहला और तीसरा सही है। पहला तीसरा किसमें दिया है, बी में दिया है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। वन एट्टी नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है in which one of the following grade of a highway Is an emergency escape ramp provided. कह रहा है कि इसमें से कौन सा हाईवे का ग्रेड है जो हम इमरजेंसी एस्केप रैंप में प्रोवाइड कराते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा, डाउन ग्रेड होता है। क्या होता है? डाउन ग्रेड होता है। 180 का सी वाला आंसर क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 181 नंबर क्वेश्चन दिया है। 181 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि the plasticity index of the fraction passing 4 to 5 micron I S U in the case of sub base or base course should be. क्या दिया है? कह रहा है कि प्लास्टिसिटी इंडेक्स का मान बताना है किसके लिए, 425 माइक्रोन की चालनी से चालने के बाद। कह रहा है क्या, क्वेश्चन को समझिए, कह रहा है कि सब बेस या बेस कोर्स के केस में 425 माइक्रोन की चालनी से चालने के बाद जो प्लास्टिसिटी इंडेक्स का मान आता है उसका मान कितना होता है। तो करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा, लेस देन 6 होता है। क्या होता है? लेस देन 6 होता है। 181 का ए वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका 182 नंबर क्वेश्चन दिया है। 182 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है assuming the safe stopping sight distance to be 80 metre. क्या दिया है? स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस यानी एस का मान दिया है कितना है, 80 मीटर दिया हुआ है। आगे दिया है कि on a flat highway section and with a setback distance, यानी सेटबैक डिस्टेंस आपका दिया है, एम से डिनोट करते हैं, एम बराबर कितना दिया है, 10 मीटर दिया है। आगे क्वेश्चन कह रहा है कि what would be the radius of the negotiable horizontal curve, यानी क्या है, radius of the negotiable horizontal curve आपका पूछ रहा है कितना होगा ये। तो इसका फार्मूला होता है आर बराबर क्या होता है, आर बराबर होता है एस का square upon eight into M होता है। क्या होता है, आर बराबर एस का square upon eight into M होता है। एस आपका 80 मीटर दिया हुआ है, एम आपका 10 मीटर दिया हुआ है, दोनों को रख करके हल करेंगे तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, 80 मीटर। 80 मीटर जो है यहाँ पर आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 183 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो 183 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है, कह रहा है if the C B R value obtained at 5 M M penetration is higher than the 2.5 M M. क्या दिया है, कह रहा है सी बी आर जब हम टेस्ट करते हैं तो उसमें जो 5 एम एम का पेनिट्रेशन होता है वो ज़्यादा दिया हुआ है किससे, 2.5 एम एम की तुलना में। आगे दिया then the test is repeated for the checking, यानी कह रहा है कि चेक करने के लिए इस टेस्ट को दोबारा किया जाता है। ऐसी कंडीशन में कह रहा है कि if the check test reveal a similar trend, ऐसी कंडीशन में जो टेस्ट दोबारा किया गया उसकी भी वैल्यू क्या होती है, सेम प्राप्त होती है। तो कह रहा है कि then the C B R value to be reported as the, कह रहा है कि ऐसी कंडीशन में जो सी बी आर वैल्यू होगा वो उसका मान कितना लिया जाएगा। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर डी हो जाएगा, higher value obtain at the 5 M M penetration. क्या होता है, ऐसी कंडीशन में जो 5 एम एम पेनिट्रेशन की हायर वैल्यू प्राप्त होती है उसी को कंसीडर किया जाता है। 183 का क्या हो जाएगा, डी वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 184 नंबर क्वेश्चन दिया है। 184 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है a vehicle was stopped in the 2 second. क्या दिया है, एक व्हीकल है जो कि 2 सेकेंड में स्टॉप हो जाता है by the fully jamming the brake, यानी क्या होता है जिसमें ब्रेक जो है पूर्ण रूप से जाम हो जाता है। ऐसी कंडीशन में कह रहा है कि the skid mark measured, skid mark मापा जाता है कितना होता है वो 9.8 मीटर दिया हुआ है। तो कह रहा है average skid resistance coefficient will be. क्या दिया है, एवरेज स्किड रेजिस्टेंस कोफिशिएंट आपसे पूछ रहा है। तो पहले आप क्वेश्चन को समझिए। क्वेश्चन में कह रहा है कि एक व्हीकल है जिसमें दो सेकंड, जिसमें क्या होता है, ए व्हीकल वाज स्टॉप्ड, यानी एक व्हीकल रुक जाता है दो सेकंड में। कब रुकता है वो, जब ब्रेक पूर्ण रूप से जाम हो जाता है। आगे दिया स्किड मार्क मीटर दिया हुआ कितना है, वो 9.8 मीटर है। आपसे क्वेश्चन कह रहा है कि एवरेज स्किड रेजिस्टेंस कोफिशिएंट आपको बताना है, उसका मान कितना होगा। तो फार्मूला क्या होता है, फार्मूला होता है ए बराबर two into S upon T का स्क्वायर होता है। क्या होता है, ए बराबर two into S upon T का स्क्वायर होता है। और एक फार्मूला आपका होता है ए बराबर एफ इंटू जी। क्या होता है, ए बराबर एफ इंटू जी होता है। अगर हम ए की वैल्यू एफ इंटू जी को ऊपर वाले फार्मूले पर रख दें तो क्या हो जाएगा, एफ इंटू जी बराबर हो जाएगा आपका two into S upon T का स्क्वायर। यहाँ से एफ बराबर अगर निकालना चाहें तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, एफ बराबर हो जाएगा टू इंटू एस और अपान में क्या हो जाएगा, जी इंटू टी का स्क्वायर। तो यहाँ पर एस दिया हुआ है, टी दिया हुआ है, जी की वैल्यू 9.8 होती है। इसको रख करके हल करेंगे तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव यानी बी वाला आंसर क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 185 नंबर क्वेश्चन दिया है। तो 185 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है, कह रहा है कि which one of the following is the chronological sequence in regard to the road construction या डिजाइन पेमेंट। क्या दिया हुआ है, डिजाइन डेवलपमेंट। यानी कह रहा है क्वेश्चन में कि करेक्ट सीक्वेंस बताना है रोड कंस्ट्रक्शन का, रोड कंस्ट्रक्शन का करेक्ट सीक्वेंस बताना है। पहले आपको समझिए, समझना पड़ेगा कि जो ट्रेसा गुएट होता है, ट्रेसा गुएट जो रोड थी वो 1764 में बनाई गई थी। कब बनाई गई थी, 1764 में बनाई गई थी। आगे दिया मैकेडम रोड, तो मैकेडम रोड जो है आपका कब बनाई गई थी, वो 1815 में बनाई गई थी। आगे आपका टेलफोर्ड दिया है, तो टेलफोर्ड जो होता है वो कब बनाई गई थी, वो 1803 में बनाया गया था। और सी बी आर टेस्ट जो था या C B R road, road जो बनाई गई थी वो कब बनाई गई थी, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ अट्ठाईस में बनाई गई थी। कब हुआ था, 1928 में बनाया गया था। तो सबसे पहले क्या है आपका, सबसे पहला जो है ट्रेसा गुएट बनाया गया था, उसके बाद टेलफोर्ड बनाया गया था, उसके बाद मैकेडम बनाया गया था, उसके बाद जो है सी बी आर बनाया गया था। मतलब आपका यहाँ पर बी वाला आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 186 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो 186 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है, कह रहा है कि the general requirement in the constructing a reinforce concrete road is to the place a single layer of the reinforcement. क्या दिया है, कह रहा है कि जनरल रिक्वायरमेंट बताना है किसमें, रेनफोर्स कंक्रीट रोड के निर्माण में। तो रेनफोर्स कंक्रीट रोड के निर्माण में जनरल रिक्वायरमेंट क्या होगा, is to the place of a single layer of the reinforcement. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, near the top of the slab होता है। क्या होता है, near the top of the slab, यानी 186 का बी वाला आंसर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 187 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो 187 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि it is a common practice to the design of a highway to accommodate the traffic volume corresponding to. क्या दिया है, कह रहा है it is a common practice to design a highway to accommodate The traffic volume corresponding to क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर ए वाला करेक्ट हो जाएगा, थर्टी आवर्स होता है। क्या होता है, थर्टी आवर होता है। तो वन एट्टी सेवन का ए वाला आंसर जो है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद one eighty eight number question दिया है। One eighty eight number question में कह रहा है कि the amount of the mechanical energy imposed on the aggregate during the aggregate impact test of the order of, क्या दिया हुआ है, अमाउंट ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, यानी मैकेनिकल एनर्जी की मात्रा आपको बतानी है किसके केस में, एग्रीगेट इम्पैक्ट टेस्ट के केस में। कह रहा है जब एग्रीगेट इम्पैक्ट टेस्ट किया जाता है तो उसमें एग्रीगेट के ऊपर जो मैकेनिकल एनर्जी की मात्रा हम प्रोवाइड कराते हैं वो कितना होता है, तो करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा, seven nine eight zero K G centimetre होता है। कितना होता है, seven nine eight zero K G centimetre होता है। और निकालते कैसे हैं इसको, फिफ्टीन इंटू फोर्टीन और इंटू क्या हो जाएगा थर्टी एट, इसको गुणा करेंगे तो सी वाला आंसर हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका one eighty nine number question दिया है, इसमें कह रहा है कि which one of the following binder is recommended for a wet and cold climate. क्या दिया है, वेट और कोल्ड क्लाइमेट की कंडीशन में इसमें से हम कौन सा बाइंडर प्रोवाइड कराते हैं, तो करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा, इमल्सन प्रोवाइड कराते हैं। इमल्सन प्रोवाइड कराते हैं वन एट्टी नाइन का डी वाला आंसर जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद वन नाइन्टी नंबर क्वेश्चन दिया है। वन नाइन्टी नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि with reference to the Marshall mix design criteria for the highway, यानी हाईवे के लिए जो मार्शल मिक्स डिजाइन क्राइटेरिया है इसमें कह रहा है कि which one of the following pairs is not correctly match, इसमें से कौन सा पेयर है जो कि करेक्ट रूप से मैच नहीं करता है। ए नंबर आपका दिया है स्टेबिलिटी वैल्यू, जो स्टेबिलिटी वैल्यू होती है उसका मान कितना होता है, तीन सौ चालीस मिनट होता है, पहला तो बिल्कुल सही है आपका। दूसरा आपका दिया है बी नंबर, कह रहा है कि फ्लो वैल्यू जो होती है वो आठ से सोलह होता है, ये भी सही है। सी आपका दिया है कि वी एफ बी जो होता है वो आपका पचास से पचहत्तर होता है, ये गलत दिया है। जो वी एफ बी होता है वो आपका पचहत्तर से अस्सी होता है, पचहत्तर से अस्सी या अस्सी या पचासी कर सकते हैं आप, लगभग इतना रखा जाता है। तो आपका यहाँ पर सी वाला जो वैल्यू दिया है वो गलत दिया हुआ है और पूछा भी आपसे है कि कौन सा इसमें सही सही रूप से नहीं मैच है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, सी वाला यहाँ पर आंसर करेक्ट हो जाएगा। बाकी आपका डी में क्या दिया है, परसेंटेज एयर वाइड्स दिया है, तीन से पाँच होता है, ये सही दिया गया है। वन नाइन्टी का सी वाला आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद one ninety one number question देखते हैं। One ninety one number question में कह रहा है it is noted that on a section of the road, मतलब यह नोट किया जाता है सेक्शन ऑफ द रोड पर क्या होता है, the free speed was eighty kilometre per hour, यानी फ्री स्पीड दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है फ्री स्पीड, एट्टी दिया हुआ है। आगे दिया है क्या, jam density was seventy V P K M, यानी क्या दिया, जाम डेंसिटी दिया है सेवेंटी दिया है। आगे पूछ रहा है आपसे maximum flow in V P H that would be expected on this road is, तो यानी कह रहा है क्या, देखिए क्वेश्चन में कह क्या रहा है, कह रहा है फ्री स्पीड आपको दिया हुआ है, जाम डेंसिटी दिया हुआ है और मैक्सिमम फ्लो आपसे पूछ रहा है। तो मैक्सिमम फ्लो का फार्मूला क्या होता है, मैक्सिमम फ्लो का फार्मूला होता है फ्री स्पीड, क्या होता है, free speed into jam density जाम डेंसिटी अपान क्या होता है, फोर होता है। मैक्सिमम जो फ्लो होता है वो बराबर क्या होता है, फ्री स्पीड होता है इंटू जाम डेंसिटी अपान में फोर होता है। आपका मैं यहाँ पर जो है फ्री स्पीड 80 मीटर दिया हुआ, 80 किलोमीटर पर आवर दिया है। जाम डेंसिटी जो है 70 वी पी के एम में दिया हुआ है। मैक्सिमम फ्लो आप यहाँ से निकालेंगे तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आपका बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। 191 का बी यानी 1400 आंसर करेक्ट हो जाएगा। 192 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है which of the criteria given below are used for the design of the valley vertical curve on the road. क्या दिया हुआ है, कह रहा है कि इसमें से कौन सा क्राइटेरिया है जो नीचे दिए गए हैं, किसके लिए दिया गया है, design of the valley vertical curve on the road के लिए। पहला आपका दिया है राइडर कंफर्म, दूसरा आपका दिया है क्या दिया है हेडलाइट साइड डिस्टेंस, और तीसरा आपका ड्रेनेज दिया है। कह रहा है कि select the correct answer using the code given below. तो करेक्ट आंसर इसमें बताना है कौन कौन सा होगा। तो आपका ए वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, पहला दूसरा तीसरा यानी तीनों वाले सही है आपका। राइडर कंफर्ट भी होता है, उसके बाद आपका हेडलाइट साइड डिस्टेंस भी होता है, उसके बाद ड्रेनेज भी होता है। फर्स्ट वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका 193 नंबर क्वेश्चन दिया है। 193 नंबर क्वेश्चन में आपको लिस्ट वन को लिस्ट सेकंड से मिलाना है। क्या मिलाना है, लिस्ट वन को लिस्ट, लिस्ट सेकंड से मिलाना है। ए नंबर आपका दिया है बर्ड बाथ, क्या दिया है, बर्ड बाथ दिया है, तो इसका जो है सेकंड वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। Deformation which may be caused by the localised or variable subgrade failure होता है। क्या होता है, होता है deformation which may be caused by localised or variable subgrade होता है। ए का सेकंड वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बी नंबर आपका दिया है, बी नंबर में कह रहा है कि पॉट होल क्या होता है, क्या होता है, पॉट होल क्या होता है ये दिया है, तो इसका आपका फर्स्ट वाला करेक्ट हो जाएगा। दिया है a steep side blow shaped cavity caused by loss of the surfacing as well as, as well as base course erosion. क्या होता है, पॉट होल जो होता है a C a steep side blow, क्या दिया है, a steep side blow shaped cavity caused by loss of surfacing as well as base course erosion होता है। आपका यहाँ पे थर्ड नंबर क्या दिया, थर्ड नंबर आपका दिया है रिवेलिंग। तो रिवेलिंग क्या होता है, तो रिवेलिंग जो होता है आपका फोर्थ वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फोर्थ में क्या दिया हुआ है, फोर्थ में आपका दिया हुआ है, फोर्थ में दिया है removal of the larger coarse aggregate leaving craters. क्या दिया है, कह रहा है removal of larger coarse, coarse aggregate यानी लार्जर कोर्स एग्रीगेट को हटाना होता है, कहाँ से, लिविंग द क्रेटर्स, क्रेटर से हटाना होता है। उसके बाद आपका जो है डी नंबर दिया है, तो डी नंबर क्या दिया है, डी नंबर में कह रहा है सब्सिडेंस क्या होता है, तो सब्सिडेंस क्या होता है, तो इसका जो है फिफ्थ नंबर करेक्ट हो जाएगा। Abrupt, abrupt lowering of the road surface due to the poor drainage, यानी पुअर ड्रेनेज के कारण क्या होता है, रोड सरफेस का एब्रप्ट लोअरिंग होता है, यानी क्या हो जाएगा डी का फिफ्थ नंबर यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा।
यानी इसमें दिया था पहले का दूसरा, पहले का दूसरा किसमें दिया हुआ है, बी और डी दोनों में दिया है। उसके बाद दूसरे का पहला दिया है, दूसरे का पहला भी बी और डी में दिया है आपका। उसके बाद रिवीलिंग दिया है, रिवीलिंग जो है आपका फोर्थ नंबर दिया है, तो फोर्थ नंबर किसमें दिया है, ये सिर्फ और सिर्फ डी में दिया है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी वाला यहाँ पर आंसर करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 194 नंबर क्वेश्चन दिया है, 194 नंबर क्वेश्चन कह रहा है for carrying out bituminous pack, patch work, क्या दिया, patch work, bituminous patch work को प्राप्त करने के लिए क्या होता है, आगे देखते हैं। इसमें दिया है बिटुमिनस पैक वर्क को प्राप्त करने के लिए दिया है during the rainy season, rainy season के दौरान most suitable binder, most suitable binder कौन सा होता है, करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा, बिटुमिनस इमल्सन होता है। क्या होता है, बिटुमिनस इमल्सन होता है। 194 का डी वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, करेक्ट हो जाएगा। 195 नंबर क्वेश्चन दिया, कह रहा है the corrected characteristics rebound deflection on a pavement using Benkelman beam study is कितना दिया है आपका, टू एम एम दिया हुआ है। क्या दिया है, करेक्टेड कैरेक्टरिस्टिक्स रिबाउंडेड डिफ्लेक्शन का मान दिया हुआ है, कितना दिया है वो, टू एम एम दिया हुआ है। उसके बाद दिया the equivalent granular overlay thickness require for an allowable deflection of one M M, क्या दिया है, अलाउेबल डिफ्लेक्शन का मान भी दिया है, कितना दिया है वो, वन एम एम है। आगे दिया है, कह रहा है, पूछ क्या रहा है आपसे, इक्विवेलेंट ग्रेनुलर ओवरले थिकनेस का मान पूछ रहा है, इक्विवेलेंट ग्रेनुलर ओवरले थिकनेस की वैल्यू आपसे पूछ रहा है। तो ये क्या होता है, ये होता है 500 log D C upon D A, यहाँ बेस क्या होता है, बेस टेन होता है। क्या होता है, 500 log D C upon D A base ten होता है। इस पर हम रखेंगे तो क्या हो जाएगा, 500 लॉग डी सी का मान कितना दिया है, दो एम एम दिया हुआ है, और डी ए का मान कितना दिया है, वन एम एम दिया हुआ है। तो टू अपान वन कर देंगे और इसको हल करेंगे तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो एक सौ पंचानवे का डी वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 196 नंबर क्वेश्चन दिया है, तो 196 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है, कह रहा है कि for a circular curve of the radius, यानी सर्कुलर कर्व का रेडियस दिया हुआ है, आर की वैल्यू दिया है, कितना दिया है आपका, 200 मीटर दिया है। आगे दिया the coefficient of lateral friction, इसे कितना दिया, पॉइंट वन फाइव दिया हुआ है। डिजाइन स्पीड दिया हुआ है 40 किलोमीटर पर आवर का। आगे दिया द इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन आपसे पूछ रहा है, इक्विलिब्रियम सुपर एलिवेशन आपसे पूछ रहा है। तो फार्मूला आपको पता ही है, ई प्लस एफ बराबर क्या होता है, वी का square upon one twenty seven into R होता है। इस फार्मूले पर रख करके हम ई की वैल्यू निकालेंगे और ई की वैल्यू कितना आ जाएगी हमारा, सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। ई की वैल्यू क्या हो जाएगा, सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। 196 का सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 197 नंबर क्वेश्चन दिया है। 197 नंबर क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है कि if a descending gradient of one in twenty, one in twenty five दिया हुआ है, क्या दिया है, कह रहा है if a descending gradient of one in twenty five दिया हुआ है। आगे दिया है meet the ascending gradient of one in forty, यानी descending gradient one in twenty five दिया है और असेंडिंग ग्रेडियंट कितना दिया है, वन इन फोर्टी दिया है। आगे कह रहा है कि then the length of the valley curve, valley curve का लेंथ बताना है required for a headlight हेडलाइट साइड डिस्टेंस का मान कितना दिया है आपका, हंड्रेड मीटर दिया है, यानी एन वन दिया है, एन टू दिया है, एस आपका दिया हुआ है। आपसे पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है आपसे length of the valley curve. तो length of the valley curve का पहले आपको फार्मूला पता होना चाहिए। Length of the valley curve curve का फार्मूला होता है एल बराबर एन एस का स्क्वायर अपान में क्या होता है, एन एस का स्क्वायर अपान में होता है one point five plus point zero three five into S होता है। क्या होता है, एन एस का square upon one point five plus point zero three five into S होता है। इस फार्मूले पर रख करके इसको हल करेंगे तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो 198 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, 198 का नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि an ascending gradient of of a one in hundred metre descending gradient of one in fifty. क्या दिया है, कह रहा है एक असेंडिंग ग्रेडियंट कितना दिया है, वन इन हंड्रेड का दिया हुआ है, वो मिलता है किससे, डिसेंडिंग ग्रेडियंट से वन इन फिफ्टी से। आगे दिया कि the length of the summit curve, यानी समिट कर्व का लेंथ बताना है। Required provided overtaking sight distance का मान दिया हुआ है, यानी एस की वैल्यू दिया है, कितना दिया है वो पाँच सौ दिया हुआ है। तो आपसे पूछ क्या रहा है, समिट कर्व का लेंथ पूछ रहा है। तो समिट कर्व का लेंथ का फार्मूला क्या होता है, एल बराबर होता है एन एस का स्क्वायर अपान नाइन पॉइंट सिक्स होता है। क्या होता है, एन एस का स्क्वायर अपान नाइन पॉइंट सिक्स होता है। इस फार्मूले पर रख करके इसको हल करेंगे तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, सात सौ इक्यासी मीटर होता है। क्या होता है, सात सौ इक्यासी मीटर होता है, बी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 199 नंबर क्वेश्चन कह रहा है which one of the following pair is not correctly match. इसमें से कौन सा जो है पेयर करेक्ट रूप से मैच नहीं करता है। पहला नंबर हॉरिजॉन्टल कर्व दिया है तो ये सुपर एलिवेशन होता है, ये आपका बिल्कुल सही दिया हुआ है। आगे आपका देखते हैं, आगे बी नंबर में क्या दिया है, बी नंबर में दिया है कि ओरिजिन एंड डेस्टिनेशन स्टडीज जो होता है वो क्या होता है, डिजायर लाइन होता है, ये भी आपका सही है। थर्ड नंबर में यानी सी नंबर में क्या दिया है, कह रहा है Los Angeles Los Angel test जो होता है वो क्या होता है, वो हार्डनेस ऑफ द एग्रीगेट को निकालते हैं, ये भी आपका सही दिया हुआ है। डी में आपका दिया है साउंडनेस टेस्ट, यानी साउंडनेस टेस्ट होता है प्योरिटी ऑफ द बिटुमिन होता है, ये आपका स्टेटमेंट गलत है, यानी डी वाला स्टेटमेंट इसमें क्या है, गलत दिया हुआ है। 199 का डी वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, करेक्ट हो जाएगा। 200 नंबर क्वेश्चन दिया है, 200 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि which one of the following expression give intermediate sight distance as per IRC standard. SSD मतलब ओवर स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस होता है, ओएसडी मतलब क्या होता है, ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस होता है। क्या दिया है, यानी इसमें आपसे इंटरमीडिएट साइड डिस्टेंस का मान पूछ रहा है, ठीक है। क्या होता है, तो इंटरमीडिएट साइड डिस्टेंस का मान जो होता है वो क्या होता है, two into S S D होता है। क्या होता है, two into S S D यानी two into stopping sight distance होता है। ए वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा, यानी 200 का ए वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 201 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है कंसीडर द फॉलोइंग. क्या दिया है, कंसीडर द फॉलोइंग. क्या दिया है, फर्स्ट में आपका दिया है liquid limit of the soil दिया है, plastic limit of the soil दिया है, shrinkage limit of the soil दिया है। फोर्थ नंबर दिया है आपका एनुअल एवरेज रेनफॉल दिया है। फिफ्थ नंबर में आपका दिया है टेम्परेचर ऑफ द सॉइल दिया है। अब आपसे पूछ क्या है, कह रहा है कि as per late latest IRC guideline, यानी लेटेस्ट आईआरसी गाइडलाइन के अनुसार दिया है कि the set of the essential data required for the determine moisture correct correction factor, क्या दिया, determine moisture correct correction factor of the clay subgrade soil in, in Benkelman beam study would include. मतलब सीधे बात समझिए क्या कह रहा है क्वेश्चन में। क्वेश्चन में आपको liquid limit of the soil दिया है, plastic limit of the soil दिया है, उसके बाद श्रिंकेज दिया है, एनुअल एवरेज रेनफॉल दिया है, टेम्परेचर दिया हुआ। कह रहा है कि इसमें से कौन से जो है इन पांचों में से कौन सा मान होता है जो बेंकेलमैन बीम की स्टडी करने में इंक्लूड होता है। तो कौन सा होता है, पहला, दूसरा और चौथा होता है। पहला, दूसरा, चौथा मतलब क्या होता है, liquid limit of the soil होता है, plastic limit of the soil होता है, उसके बाद क्या होता है, एनुअल एवरेज रेनफॉल होता है। फर्स्ट वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 202 नंबर क्वेश्चन दिया है। तो 202 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है as per latest IRC guideline for designing flexible pavement by CBR method, यानी सीबीआर मेथड के द्वारा जो फ्लेक्सिबल पेवमेंट की डिजाइन करते हैं तो उसमें लेटेस्ट आईआरसी गाइडलाइन के अनुसार जो लोड पैरामीटर रिक्वायर्ड, यानी लोड पैरामीटर होता है वो रिक्वायर्ड होता है, कहाँ से रिक्वायर्ड होता है, तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, cumulative standard axle in MSA. क्या दिया है, cumulative standard axle is in MSA होता है। बी वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 203 नंबर क्वेश्चन दिया है। तो 203 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि if the load warping and friction stress in the cement concrete slab are, कितना दिया है, लोड स्ट्रेस आपका दिया है 210 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर है। उसके बाद आपका वार्पिंग स्ट्रेस दिया है, कितना दिया है वो 290 न्यूटन पर एम स्क्वायर है। और आपका फ्रिक्शन रेजिस्टेंस फ्रिक्शनल स्ट्रेस जो दिया है वो कितना है, वो 10 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर है। आगे आपका दिया कह रहा है the critical combination of the stress during the summer midway, क्या दिया समय समर मिड डे में, इसमें से कह रहा है कि क्रिटिकल कम्बिनेशन ऑफ स्ट्रेस कितना होगा, तो क्रिटिकल कम्बिनेशन ऑफ स्ट्रेस कितना होगा, तो हाँ, इसके लिए क्या होता है आपका लोड स्ट्रेस, हाँ लोड स्ट्रेस और प्लस क्या हो जाएगा वार्पिंग स्ट्रेस और माइनस क्या होता है फ्रिक्शनल स्ट्रेस, यानी 210 हो जाएगा। उसके बाद प्लस हो जाएगा आपका 290, माइनस में क्या हो जाएगा 10 हो जाएगा। इसको हल करेंगे कितना हो जाएगा 490 न्यूटन पर एम स्क्वायर, 490 न्यूटन पर एम स्क्वायर। देखते हैं किसमें दिया हुआ है, ये आपका दिया है सी वाले में, यानी सी वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। 490 न्यूटन पर एम स्क्वायर जो है यहाँ पर आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो चा-, 204 नंबर क्वेश्चन दिया है। 204 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि the brake is applied on a vehicle which, which then skid a distance of कितना दिया है 16 metre before the coming to the stop. क्या दिया है, कह रहा है कि ब्रेक इज अप्लाइड, ब्रेक को हम अप्लाई करते हैं, कहाँ पर अप्लाई करते हैं, ऑन ए व्हीकल, किसी व्हीकल पर, विच देन स्किड, जिस पे क्या होता है स्किड ए डिस्टेंस ऑफ 16 मीटर, यानी 16 मीटर की डिस्टेंस क्या होती है स्किड कर जाती है before coming to stop, stop में आने से पहले। आगे दिया है if the developed average coefficient of friction between the tyre and the pavement is कितना दिया है 0.4 दिया है, यानी क्या है एफ का मान दिया है 0.4 दिया हुआ है। कह रहा है कि then the speed of the vehicle before skidding would have been nearly. क्या दिया है आपसे, स्पीड ऑफ द व्हीकल पूछ रहा है कितना हो जाएगा, ठीक है। तो स्पीड ऑफ द व्हीकल कितना होगा ये आपसे पूछ रहा है। तो इसमें क्या हो जाएगा, देखिए फार्मूला होता है आपका, फार्मूला यहाँ पर दिया होता है, बी डी बराबर क्या होता है, वी का square upon two G F होता है। क्या होता है, बी डी बराबर या एल बराबर भी इसको बोलते हैं, एल बराबर V square, V square upon two G F होता है। अब हमको क्या चाहिए, हमको स्पीड चाहिए, तो वी बराबर यानी वी का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा two G F into L हो जाएगा। यानी वी बराबर अगर निकालना चाहें तो क्या हो जाएगा, टू जी एफ एल का अंडर रूट, यानी आपको टू दी मतलब होता ही है, कांस्टेंट वैल्यू है, जी की वैल्यू कांस्टेंट होती है, एफ आपका पॉइंट फोर दिया है, एल की वैल्यू कितना दिया है यहाँ पर, एल की वैल्यू सोलह मीटर दिया हुआ है। इससे हल करेंगे तो हल करके हमारा आंसर कौन सा मिल जाएगा, सी वाला आंसर मिल जाएगा हमारा फोर्टी किलोमीटर पर आवर होगा। क्या होगा, फोर्टी किलोमीटर पर आवर, दो सौ चार का सी वाला आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दो सौ पाँच नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दो सौ पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि when two road two way lane two way traffic, क्या दिया है कि टू रोड है, टू वे लेन है और टू वे ट्रैफिक है। कह रहा है cross at the uncontrolled intersection, क्या करता है, क्रॉस करते हैं अनकंट्रोल्ड इंटरसेक्शन में। आगे दिया कि total number of the potential major conflict, potential major conflict point, यानी कन्फ्लिक्ट पॉइंट आपसे पूछ रहा है। कह रहा है कि टू रोड है, टू वे लेन है, टू वे ट्रैफिक है, ऐसी कंडीशन में आपसे पोटेंशियल मेजर कन्फ्लिक्ट पॉइंट कितना होगा, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ए वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, थर्टी टू होता है। कितना होता है, थर्टी टू होता है। दो सौ पाँच का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दो सौ छः नंबर क्वेश्चन दिया है। दो सौ छः नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि rapid curing cutback bitumen is produced by the blending bitumen with, क्या दिया है, कह रहा है कि रैपिड क्यूरिंग कटबैक बिटमीन, यानी रैपिड क्यूरिंग कटबैक बिटमीन में कह रहा है कि is produced by the blending bitumen with, यानी ब्लेंडिंग बिटमीन के साथ में हम क्या यूज करते हैं, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, पेट्रोल का यूज किया जाता है। दो सौ छः का डी वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, करेक्ट हो जाएगा। दो सौ सात नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है a two way two lane single carriage way is to be design for a design life period of fifteen year, यानी क्या दिया है, कह रहा है डिजाइन लाइफ पीरियड आपका दिया हुआ है, कितना दिया है, एन की वैल्यू दिया है फिफ्टीन ईयर है, फिफ्टीन ईयर, ठीक है। आगे दिया है कि total two way traffic intensity in the year of completion of construction is expected to the two thousand commercial vehicle per day. कह रहा है कि two thousand commercial vehicle per day जो है यहाँ से जाते हैं। आगे दिया है कि the vehicle damage factor, vehicle damage factor का मान कितना दिया है, थ्री दिया हुआ है। आगे दिया कि लेन डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर दिया है, यानी लेन डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर का मान कितना दिया है, पॉइंट सेवन फाइव दिया है। क्या दिया है, पॉइंट सेवन फाइव दिया हुआ है। एज्यूमिंग क्या दिया है, assuming the annual rate of traffic growth is कितना दिया है, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, यानी आर की वैल्यू दिया है, कितना दिया है, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट दिया हुआ है, कोई बात नहीं। आगे दिया कह रहा है कि the design traffic expressed as cumulative number of standard axle is कितना होगा, यानी डिजाइन ट्रैफिक जो है इसका मान पूछ रहा है कितना होगा। तो पहली बात तो आपको पता होना चाहिए फार्मूला क्या होता है। फार्मूला क्या होता है, फार्मूला होता है आपका तीन सौ पैंसठ इंटू आगे क्या होता है, ए तीन सौ पैंसठ इंटू ए इंटू क्या हो जाएगा कोष्टक में वन प्लस आर पे power N, one plus R पे पावर एन माइनस ये एन है आपका, एन माइनस वन। उसके बाद क्या होता है, अपान में क्या होता है आपका, यहाँ पर आर होता है और इंटू में यहाँ पर क्या होता है, एफ होता है, ठीक है। क्या होता है, तीन सौ पैंसठ इंटू ए कोष्टक में वन वन प्लस आर पे पावर एन माइनस वन अपान में आर होता है इंटू क्या होता है, एफ होता है। तो इस पर जो है इसमें समझ लेते हैं क्या क्या दिया है। ए की वैल्यू कैसे निकालेंगे, ए की वैल्यू हो जाएगा आपका टू थाउजेंड इंटू क्या हो जाएगा पॉइंट सेवन फाइव, यहाँ से हमको मिल जाएगा क्या, ए मिल जाएगा। आर की वैल्यू यहाँ पर सेवन पॉइंट फाइव परसेंट दिया है, इसको हम परसेंट से अलग करेंगे तो कितना हो जाएगा पॉइंट जीरो सेवन फाइव हो जाएगा। एफ की वैल्यू यहाँ पर कितना दिया है, एफ जो है आपका व्हीकल डैमेज फैक्टर है थ्री है, ठीक है। इन सब पर रख करके इसको हल करेंगे तो करेक्ट आंसर क्या मिल जाएगा हमें, ए वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार जो है दो सौ सात का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट। तो इस प्रकार से हम लोगों ने Gupta and Gupta book के Highway Engineering का पार्ट नंबर एट अच्छे से पढ़ लिया है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको हमारा यह वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।